Hello everyone, this is Harsh Suri, welcome back you all on my YouTube channel chemistry on your tips. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे 13 लेक्चर ऑफ सॉलिड स्टेट में। तो दोस्तों आज हमें पढ़ना है Coordination No को, और पिछले लेक्चर्स में हमने PACKING EFFICIENCY को कंप्लीट करा था। लास्ट हमने पैकिंग PACKING EFFICIENCY HCP में और उससे पहले बॉडी सेंटर्ड और सिंपल क्यूबिक में निकाल चुके हैं दोस्तों। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियोस को जाके देखें। अगर informative लगे तो वीडियोस को लाइक जरूर करें दोस्तों, और कमेंट करके हमें अगर आपको कोई प्रॉब्लम है कमेंट करके हमें बताएं, आपको रिप्लाई जरूर देंगे। और इंस्टाग्राम का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाएँ वहाँ पे, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो मेरे को डीएम करें, आपको मैं सॉल्यूशन जरूर दूंगा दोस्तों। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी नई वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो इसी के साथ शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो दोस्तों आज हमें पढ़ना है Coordination No। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको इसमें एक टर्म समझनी पड़ेगी, नियरेस्ट नेबर्स क्या होते हैं। दोस्तों नियरेस्ट नेबर मैं आपको लाइफ, लाइफ एग्जाम्पल से, एग्जाम्पल से बताता हूँ। जैसे कि आपका घर है, आपका घर से कौन-कौन से घर जुड़े हो सकते हैं। एक आपके बाजू वाला, मतलब एक आपके लेफ्ट वाला जो लेफ्ट में है वो आपके घर से जुड़ा हो सकता है, एक आपके जो राइट में है वो घर आपके जुड़ा हो सकता है, एक जो आपके घर के पीछे जो घर होगा वो भी आपसे जुड़ा हो सकता है, और एक जो अगर आपके घर के सामने बिल्कुल जोड़ के आपके घर के सामने घर बना दे तो वो आपसे जुड़ा होगा। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि आपके घर, आपके घर से दो गली छोड़ के घर है वो आपसे जुड़ा होगा? नहीं ना। तो नियरेस्ट नेबर वो होंगे जो आपके घर से डायरेक्टली जुड़ सकते हैं। एक आपके लेफ्ट वाला, एक राइट वाला, एक आगे वाला, एक पीछे वाला, एक ऊपर वाला, एक नीचे वाला। तो बस इनके अलावा दूसरी गली से आपका कोई बंदा नहीं आ सकता जुड़ने के लिए। तो नियरेस्ट नेबर का मतलब समझे कि आजू बाजू वाले जो आपसे जुड़े होंगे दोस्तों। तो number of nearest neighbours particles, number of nearest neighbour जो एक पार्टिकल के होते हैं, एक पार्टिकल्स के भी नियरेस्ट नेबर होंगे, साइड वाले उसके भी होंगे, जैसे हमारे घर में, आ, हमारे घर के आसपास होते हैं तो उसके घर के भी आसपास कोई दूसरा पार्टिकल होगा, उसके दूसरी साइड में भी दूसरा पार्टिकल होगा। तो ऐसे करके कितने पार्टिकल हमारे डिफरेंट डिफरेंट यूनिट सेल में जुड़े हुए हैं उसको कहते हैं Coordination No of different come different unit cells. तो नंबर ऑफ नियरेस्ट नेबर, कितने नंबर ऑफ नियरेस्ट नेबर्स जो पार्टिकल के हैं एक यूनिट सेल के अंदर, उसको हम कहते हैं दोस्तों Coordination No। अब हमें Coordination No निकालना है जो हमारे CBSE में है, तीन है, simple cubic, body centred, face centred, बाकी HC, P C, P P इन सब के भी पूछे जाते हैं, वो नेक्स्ट लेक्चर्स में दोस्तों बताए जाएंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट यही तीन है, मेनली आपसे यही तीन के बारे में पूछा जाएगा। तो वैसे आपको डायरेक्टली याद रखना है कि इनके क्या-क्या होते हैं, लेकिन मैं आपको फिर भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। थोड़ी सी विजुअला-, विजुअलाइज करें दोस्तों जो मैं बताऊंगा अब, उसके बाद मैं इसको लिख दूंगा और इसको याद कर लेना फिर, क्योंकि डायरेक्टली पूछे जाते हैं। एमसीक्यू में पूछ लिया जाएगा कि A simple cubic unit cell, what is the coordination number of simple cubic unit cell, option दे देंगे आपको सिक्स एट टेन ट्वेल्व, तो उसी तरह से आपको देने पड़ेंगे। इंस्टाग्राम पे दोस्तों मैं क्विज भी अपलोड करता रहता हूँ टाइम टू टाइम, ताकि आपको, अ, रिवाइज होता रहे जो आपने करा है, तो इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लें दोस्तों। तो अब हम बढ़ते हैं अपने इसकी तरफ। तो सिंपल क्यूबिक, अब, अब ये सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल है दोस्तों। अब इसके अंदर सिंपल क्यूबिक में आपको पता होगा कॉर्नर पे पार्टिकल्स होते हैं सिर्फ। अब ये कॉर्नर पे पार्टिकल्स हैं, अब एक पार्टिकल कितनों से जुड़ा होगा ये नहीं देखना कि आपको सिर्फ ये, अगर मैं इसके ऊपर कुछ रख दूं, साइड में कोई पार्टिकल रख दूं, इस साइड कोई पार्टिकल रख दूं, क्या नीचे कोई पार्टिकल रख दूं, वो उससे जुड़ रहा है तो वो होगा उसका Coordination No टोटल देखना है आपको, ये नहीं कि सिर्फ इसमें देख लोगे। तो हम इसका देख लेते हैं, इस वाले का। तो अब ये वाला एक पार्टिकल है, अब ये वाला पार्टिकल तीन से तो यहीं पे जुड़ा हुआ है, एक दो तीन, ठीक है दोस्तों, ये वाला पार्टिकल एक दो तीन तो यहीं पे जुड़ा हुआ है। अब ती, अब हमें और देखना है कितनों से जुड़ा हो सकता है ये। अब ये तो नहीं है, इससे तो नहीं जुड़ा, ना इससे जुड़ा हुआ, ना इससे जुड़ा, ना इससे, तो आपस में तो नहीं जुड़ा। लेकिन अगर मैं इसके ऊपर एक, इसके ऊपर एक यूनिट सेल रख दूं यूं का यूं, तो वो ये वाला पार्टिकल जो है उससे नहीं जुड़ जाएगा। आप खुद ही देखो, इसके ऊपर एक यूनिट सेल मैं रख दूंगा तो इसका जो भी पार्टिकल होगा वो इससे जुड़ जाएगा। तो कितने हो गए, फोर हो गए अभी टच। अब एक और मैं इस साइड रख दूं, मैं लेफ्ट साइड रख दूं, एक लेफ्ट साइड रख दूं, तो वो वाला जो क्यूब आएगा इसके बिल्कुल साइड में, उसका एक पार्टिकल इससे टच हो जाएगा। कितने हो गए, फाइव हो गए। अब ऐसा ही सेम मैं इस साइड रख दूं तो इस साइड जो, जो हमारा क्यूब बनेगा वो इससे जुड़ जाएगा। तो तीन तो आपके यहीं जुड़े हुए हैं और तीन आपके कौन हो गए, एक आपने ऊपर रख दिया वो जुड़ गया फोर, एक आपने यहाँ लेफ्ट राइट रखा, एक राइट साइड रखा वो जुड़ गया। लेकिन अगर आप इसके पीछे रख दोगे क्या वो जुड़ा होगा? नहीं। क्यों? वो दूसरी गली में आ गया दोस्तों। ये देखो, ये आपकी साइड ये ऊपर हो गया, लेकिन जो पीछे है वो थोड़ी ना आ जाएगा। तो ऐसे कितने हो गए, वन टू थ्री, एक साइड में फोर फाइव सिक्स। तो सिंपल क्यूबिक का Coordination No कितना हो गया दोस्तों, सिक्स। तो ये हो गया आपका coordination number of simple cubic six. ऐसे ही हमें बॉडी सेंटर्ड का देखना है, लेकिन बॉडी सेंटर्ड बिल्कुल आसान है दोस्तों। बॉडी सेंटर्ड के, बॉडी सेंटर्ड में क्या होता है, एक क्यूब को आप उठा के बिल्कुल अंदर के अंदर रख दोगे, अंदर वाले को बाहर वाले से मतलब है ही नहीं। क्या आप, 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 आप अपने घर में रूम में बैठे हुए हो, क्या आप दूसरे आदमी से थोड़ी ना जुड़ जाओगे? अब ये दूसरी गली में थोड़ी ना जुड़ जाओगे। ऐसे ये है, इसको डब्बे के अंदर बंद कर रखा है, तो डब्बे के अंदर जो पार्टिकल्स है वही तो जुड़ सकते हैं ना, बाहर वाला थोड़ी ना जुड़ सकता है। अब देखो, आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। अब ये पूरा हमारा बॉडी, बॉडी सेंटर्ड है, इसके बीच में बिल्कुल हम रख देते हैं एक बीच में, लेकिन ये बड़ा क्यूब होगा, ये पूरे आठ के आठ कॉर्नर के पार्टिकल से टच होएगा, पूरे आठ के आठ, क्योंकि कॉर्नर में जो पार्टिकल्स होते हैं, अब तो ये हमने डिस्टेंस बना रखा है समझाने के लिए, लेकिन ये डिस्टेंस एक्चुअल में थोड़ी ना होता है, ये एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, इनके बीच में गैप नहीं होता, इनके बीच में गैप नहीं होता, इसके में भी नहीं होता, बिल्कुल एकदम ऐसे जुड़े होते हैं दोस्तों ये।
ऐसे के ऐसे ही, ऐसे ही पीछे आगे तरफ ऐसे करके इनका पूरा क्यूब बनता है, फिर ऐसे करके पूरा क्यूब बनता है। तो ये इनके अंदर जो रखूंगा मैं क्यूब, वो पूरे आठ के आठ से टच होगा, बाहर वाले से टच नहीं होगा। जैसे मैंने ये रखा है, इसके अंदर मैंने रख दिया क्यूब के अंदर ये, अब ये कितनों से टच हो रहा है, एक, एक, एक हो गया ये वाला आपका एक, दो जो रेड वाले हैं उनको गिनना है पूरा है ये एक, एक, टू, ये आपका थ्री, फोर, ये आपका फोर, फाइव, सिक्स, और ये, अ, एक मिनट, और ये आपका एक, ध्यान से देखना, वन टू थ्री, ये भी आपका जुड़ेगा ये थोड़ा सा, फोर फाइव सिक्स, एक तो और एक ये, ये वाला जो बीच में सेवन, और एक इसके पीछे भी तो होगा एक सेवन, और एक इसके पीछे भी तो होगा, पीछे वाला भी तो जुड़ा होगा, ऐसा जैसे ये है वैसे ही एक पीछे होगा, क्योंकि बीच में है। अब ये बीच में है तो इससे ये भी जुड़ा होगा, एक ये भी जुड़ा होगा, ये भी जुड़ा होगा, ये भी जुड़ा होगा, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी और ये भी। कितने हो गए टोटल, one two three four five six seven eight हो गए। तो बॉडी सेंटर्ड का Coordination No आपका क्या हो गया, क्योंकि कॉर्नर्स पार्टिकल्स कितने हैं, एट, एट के अंदर आप अंदर रख दे तो एट से टच है, बाहर वाले से कोई मतलब नहीं, तो बॉडी सेंटर्ड का हो गया आपका एट। बॉडी सेंटर से सिंपली याद रखना, क्योंकि को-, आपके कॉर्नर्स पे पार्टिकल एट होते हैं, बाहर वाले से मतलब नहीं, अंदर रखा, अंदर कितने पार्टिकल है एट, एट से टच होगा। अब मेन बात आती है दोस्तों फेस सेंटर्ड की। फेस सेंटर्ड हम यहीं पे समझ लेते हैं। मान लो ये इसका फेस है, इस पे आपने रख दिया एक पार्टिकल रख दिया, ठीक है, हाँ यहाँ भी रख दो, यहाँ भी ऐसे। अब ये पार्टिकल कितनों से जुड़ा होगा, वन टू थ्री फोर से तो यहीं पे जुड़ा हुआ है, फोर हो गए, वन टू थ्री फोर। और अब अंदर वालों से अंदर भी तो होंगे इसके फोर, अंदर भी तो होंगे फोर, जैसे अंदर आपके अंदर होगी ना आपकी चार साइड, ये हो गया एक तो, एक हो गया आपका इस वाले से जुड़ा होगा, नीचे वाले से, इससे जुड़ा होगा, इससे जुड़ा होगा, और ये जो इस साइड है इससे जुड़ा होगा, है ना, फोर हो गया ना, वन टू थ्री फोर, तो चार, चार साइड से जुड़ा होगा ये। अब चार से जुड़ा हुआ है, चार उप-, एक ऊपर वाले से जुड़ा हुआ है, वन तो ये, दूसरा, तीसरा और एक ये बाहर ये जो है, और ऊपर वाला तो है ही, ठीक है। तो चार से जुड़ा हुआ है अंदर वाले से, चार ये आपके हो गए ऊपर वाले है। और अगर आप एक क्यूब उठा के इसके ऊपर रख दोगे तो उनके चार जो पार्टिकल होंगे उससे भी जुड़ जाएगा, ये उससे भी जुड़ जाएगा। तो फोर अंदर के, फोर ऊपर के और फोर ये वाले, तो टोटल कितने हो गए ट्वेल्व। तो फेस सेंटर्ड में आपके फेस सेंटर्ड का Coordination No हो गया ट्वेल्व। तो इस तरह से हैं दोस्तों ये आपके, ये एक समझाने का तरीका था, विजुअलाइज करना पड़ेगा आपको, इसमें थोड़ा सा विजुअलाइजिंग पावर आपकी लगेगी। तो इस तरह से हमारे हैं, तो इनको आप याद रख लो, याद कर लो, और मैं आ, समझ आ ही गया होगा आपको कि किस तरह ये हैं।
सिंपल है दोस्तों, बिल्कुल सिंपल, इनको याद कर लो कि एक अगर आपने एक के अंदर रख दिया तो इसके एक, one, two, three, four, five, six, ये सेवन और एक पीछे वाला एट हो गया। और इसके, इसके अंदर क्या था आपका जो सिंपल क्यूबिक है, कॉर्नर्स के पार्टिकल्स हैं कितनों से जुड़े होंगे, ये आपके, अ, सिक्स से जुड़े होंगे, ये आपके जो आपका सिंपल क्यूबिक है। और बॉडी सेंटर्ड क्या, बॉडी के अंदर रख दिया, आठ पार्टिकल्स है तो आठ से जुड़े होंगे। तो ये था दोस्तों आज का लेक्चर। अगले में पढ़ेंगे हम पैकिंग, ओ, पैकिंग, PACKING EFFICIENCY तो हमने पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। कांस्टेंट पार्टिकल्स को पैक्ड करेंगे, एचसीपी और सीसीपी का डिफरेंस, उनके बीच में सिमिलैरिटीज, इन सबको अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे।